हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग इस कोरोना में सभी स्वस्थ होंगे। मेरा नाम मनदीप कुमार सिंह है और आज मैं आप लोग के लिए जॉब नोटिफिकेशन लेके आया हूं जो Tata Motors off campus 2020 driver, ये फ्रेशर के लिए है जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। तो ऐसे विद्यार्थी जो 2018, 2019, 2020 में पास आउट हुए हैं, कोई भी ग्रेजुएशन या B BTech, MTech, MBA, MCA किए हों तो आप Tata Motors off campus 2020 में अप्लाई कर सकते हैं। कुछ कुछ कंडीशन है, वो कंडीशन को जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। लास्ट में आपको बताएंगे किस तरह फॉर्म को भरा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में। सबसे पहले बात करेंगे Tata Motors off campus 2020 जो ड्राइवर है फॉर फ्रेशर, जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या होगा, किस तरह फॉर्म को भर सकते हैं, सारा प्रोसेस आप डिटेल में समझते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Tata Motors off campus 2020 किसके लिए है? वैसे भी स्टूडेंट जो 2020, 2019 और 2008 में पास आउट हुए हैं। याद रखिए ये एक फ्रेशर के लिए है, ध्यान रखिएगा सभी फ्रेशर, और अगर आप एक्सपीरियंस भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये मेनली फ्रेशर लोग के लिए है। और जो 2008, 2019 और 2020 में जो पास आउट हुए हैं वैसे विद्यार्थियों के लिए है। जैसे कि आजकल देखा जा रहा है IT industry में जॉब की होड़ लगी हुई है और आप बस तरीका खोजिए टॉप के प्राइवेट कंपनी में ज्वाइन करने का। आप अगर जॉब सीकर से जो एगरली वेटिंग कर कर रहे हैं नोटिफिकेशन ऑफ IT industry, तो आप Tata Motors off campus 2020 में आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब आप बात करते हैं Tata Motors off campus 2020 के कुछ बारे में। Tata Motors इंडिया का टॉप मोस्ट रेपुटेड कंपनी है, चाहे आप इंडिया कहें या वर्ल्ड में भी बहुत अच्छा रैंक आता है Tata Motors का। Getting placed in a multinational company कभी भी इजी नहीं होता है, आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है। अगर आप Tata Motors off campus 2020 में अगर प्लेसमेंट चाहते हैं तो आपको एग्जाम भी देना होगा, ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी होता है, रिटन टेस्ट भी होता है, एप्टीट्यूड का, रीजनिंग का, वो सारा प्रोसेस आपको हम लास्ट में बताएंगे किस टाइप से आप प्रिपेयर भी कर सकते हैं। चलिए आप बात करते हैं Tata Motors off campus recruitment का। यहाँ से आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपका यही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे डिटेल, कंपनी नेम क्या है, तो ऑब्वियसली बात है Tata Motors.
कंपनी नेम है Tata Motors. क्वालिफिकेशन क्या है? कोई भी ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो, बी बीटेक हो, एम टेक हो, बी सी ए हो, एम सी ए हो, एम ई हो या एम टेक हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर भी हो, ऑब्वियसली ये फ्रेशर के लिए है। ईयर ऑफ पासिंग, ये ध्यान दीजिएगा कौन सा ईयर का पासिंग है। तो 2018, 19 और 20 के अगर आप पास आउट के स्टूडेंट हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एक्सपीरियंस अगर है तो भी ठीक है, नहीं तो मेनली ये फ्रेशर के लिए है। जो फ्रेशर स्टूडेंट हैं जो 2018, 19, 20 में पास आउट हुए हैं उनके लिए। अब बात करें कैटेगरी, तो ये एक ऑफ कैंपस है। इसमें आपको अप्लाई करने का हम तरीका बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए बात करते हैं जॉब लोकेशन। तो इंडिया के किसी भी कोने में जहाँ जहाँ Tata Motors के, ऑब्वियसली तो लगभग हर स्टेट में इसका अपना ब्रांच से खुला हुआ है, लेकिन जहाँ जहाँ है उस जगह आपको इंडिया के किसी भी कोने में आपको जॉब लोकेशन मिल सकता है। अगर आप बात करें official website का, तो ध्यान दीजिएगा आपका official website है W W W dot Tata Motors dot com. इसके official website पे भी आप जाके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो हम बोल रहे हैं वो आप डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे, अगर आप जानना चाहें क्यों Tata Motors को ज्वाइन करना, कर, कर, आप करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और सबसे पहले समझिए कि Tata Motors टेल्को, जिसे हम टाटा इंजीनियरिंग और लोकोमोटिव कंपनी कहते हैं, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। देखिए आपका एक इंटरव्यू भी होगा, तो इंटरव्यू में जानना बहुत ज़रूरी है कि Tata Motors के बारे में चेयरमैन कौन है, ये सब आपको जानना होगा। तो एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आपको हम बता रहे हैं इंटरव्यू के पर्पज़ से। तो Tata Motors टेल्को, जिसका हम Tata engineering and locomotive company कहते हैं, ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और एक Indian multinational automotive manufacturing company है। ध्यान दीजिएगा Indian multinational automotive manufacturing company है जो मेंबर है टाटा ग्रुप का। ध्यान दीजिएगा किसका मेंबर है, टाटा ग्रुप का मेंबर है। प्रोडक्ट करता है included passenger car, truck, vans, coaches, bus, sports car, construction equipment और मिलिट्री व्हीकल को भी। Tata Motors को रैंक हुआ था फिफ्थ इन 2017 में, पांचवा रैंक मिला था responsible business ranking development by IIM Udaipur. ये कुछ शॉर्ट टाटा मोट-, Tata Motors के बारे में डिटेल है जो आपको वाइवा में या इंटरव्यू में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो चलिए आप टाइम बर्बाद ना करते हुए ये आप लोकेशन आप चेक कर सकते हैं किस किस लोकेशन पे, अगर आपका लोकेशन इसके अंदर में आता है तो आप अपने लोकेशन के अनुसार भी भर सकते हैं, आपको सुविधा होगा। चलिए बात करते हैं Tata Motors के कैरियर के बारे में। इसमें एक बात और भी अच्छी बात है कि Tata Motors में स्टार्टिंग में आपका मतलब आप जिस पोस्ट पे ज्वाइन करते हैं इसमें ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। Tata Motors एक रिस्पॉन्स रेपुटेड कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी बहुत ही शानदार है।
Moreover there is lot more growth opportunity है फ्रेशर के लिए, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें आपका अट्रैक्टिव और प्लेंटीफुल वर्क होना चाहिए। बेनिफिट क्या है? There are many benefit for one who would wish to be an employee of Tata Motors. काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है, डाइवर्सिटी है, इंक्लूजन है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं Tata Motors off campus 2020 eligibility criteria के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे मार्क्स क्राइटेरिया के बारे में। तो इससे पहले तो आपको हम बता चुके हैं कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, B E, B tech, M tech, any graduation, M C, M B, ये सब आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। कुछ कुछ बात को यहाँ से आप पॉइंट आउट करना स्टार्ट कर दें। अगर आप फॉर्म को भरना चाह रहे हैं तो पॉइंट आउट कीजिएगा। सबसे पहले कोई भी आपका बैकलॉग नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, कोई भी बैकलॉग नहीं, जिस समय आप फॉर्म भर रहे हैं उस समय कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है, आप चाहे टेंथ लिखे हों, ट्वेल्थ लिखे हों, ग्रेजुएशन की इस बीच में एक साल से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, एक साल से ज़्यादा गैप आपका नहीं होना चाहिए। मिनिमम 60% एकेडमिक करियर आपका होना चाहिए, मतलब आप जितने भी एकेडमिक करियर किए हैं सब में 60% मिनिमम होना चाहिए। बैकलॉग क्राइटेरिया के बारे में आपको हम बता चुके हैं, कोई बैकलॉग क्राइटेरिया मतलब बैकलॉग नहीं होना चाहिए एट ए टाइम जब फॉर्म भर रहे हैं तब। अब बात करते हैं Tata Motors off campus 2020 salary detail का। तो सैलरी डिटेल आप Tata Motors का ऑफिशियली जो होता है वो आपको मिनिमम स्टार्टिंग लगभग 30 से पैंतीस हज़ार आपको स्टार्टिंग मिलेंगे। और आपके रिक्वायरमेंट और जब आपको जो इंटरव्यू होते हैं, ध्यान दीजिएगा इसमें आपका इंटरव्यू, इंटरव्यू जो होता है उसमें आपका सैलरी भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। अगर आपका इंटरव्यू बहुत ज़्यादा अगर अच्छा रैंक पर गया है तो इंटरव्यू के दौरान ही आपको अच्छा सैलरी पैकेज का ऑफर किया जा सकता है। देख सकते हैं the salary increase with the increase in experience और वर्क, देन ज्वाइनिंग के बाद आपका सैलरी इंक्रीज हो सकता है एक्सपीरियंस और वर्क के बेसिस पे। चलिए अब बात करते हैं एज लिमिट का। तो 18 से 35 साल एज लिमिट होना चाहिए, ठीक है, 18 से 35 साल के बीच में एज लिमिट होना चाहिए। They must be good at communication skill. ध्यान दीजिएगा आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होना चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल का मतलब क्या, एक हो गया आपका रीजनल लैंग्वेज, दूसरा हो गया इंग्लिश लैंग्वेज, ये आपका मस्ट होना चाहिए। They should be able to work rotational shift. आप रोटेशनल शिफ्ट के लिए भी एलिजिबल हो। ध्यान दीजिएगा आपसे इंटरव्यू के दौरान आपसे पूछ सकता है कि आप रोटेशनल शिफ्ट के लिए अलाउ करते हैं, तो आपको अगर आप चाहते हैं तो ऑब्वियसली हाँ बोलना होगा कि इसमें रोटेशनल शिफ्ट भी चलता है, ठीक है। उसके बाद आपको twenty four, twenty four into two hour, twenty four into seven hour available होगा इस कंपनी में वर्क देने के लिए। इतना देर वो काम नहीं होगा लेकिन आपको हमेशा अवेलेबल होगा। चलिए बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले आपका होगा online रिटन टेस्ट। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले online रिटन टेस्ट होगा। देन आप जिस तरह का फॉर्म भर रहे हैं उस बेसिस पर टेक्निकल इंटरव्यू होगा। देन आपका एचआर इंटरव्यू होगा। ये जो एचआर इंटरव्यू है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। एचआर इंटरव्यू ही आपका डिफाइन करता है सैलरी स्टेटस, क्या सैलरी मिलेगा स्टार्टिंग में, वो आपका एचआर इंटरव्यू में बहुत होता है। चलिए अब बात करते हैं ऑफ कैंपस इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर लें। तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होगा। तो सबसे पहले एस, एस एस सी का मार्कशीट, एच एस सी या डिप्लोमा मार्कशीट अगर किए हैं तो ग्रेजुएशन या post graduation all year marksheet. ध्यान दीजिएगा ये बात, आप जो मार्कशीट दीजिएगा ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का, तो आप एक से सभी सेमेस्टर का आपको मार्कशीट लेके जाना होगा। फोटो आईडी प्रूफ के साथ, चाहे वो पास पैन कार्ड हो, पासपोर्ट हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, कॉलेज आईडी हो, आपको प्रूफ के साथ लेके जाना होगा। फोटोग्राफ लेके जाना होगा और लेटेस्ट रिज्यूम, ध्यान दीजिएगा ये एक लेटेस्ट रिज्यूम होना चाहिए जिसमें आपका अच्छी तरह से फोटो विथ सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। आप बात करते हैं किस तरह अप्लाई कर सकते हैं। तो आप दो तरीका से कर सकते हैं। पहला W W W dot Tata Motors dot com के official website पे जाके आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं, नहीं तो आपको हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, जहां पर आप लिंक को क्लिक करके भी आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आपको एक प्रोसेस दिखाते हैं, इस प्रोसेस से आपको अप्लाई करना है। तो मेनली हम ये अप्लाई हम कर चुके हैं, इसीलिए हमको ऑप्शन में हो सकता है नहीं दे, लेकिन आपके लिए हम चेक करते हैं। ये ऑप्शन में मेरे पास अभी नहीं दे रहा है क्योंकि ये मैं अप्लाई कर चुका हूँ। मैं भी कुछ कुछ फॉर्म को भरते रहता हूँ, तो मैं अप्लाई कर चुका हूँ। तो मेनली वो लिंक पे आपको क्लिक करके अप्लाई करना है, ठीक है। और अगर कोई भी दिक्कत हो, परेशानी हो फॉर्म भरने में, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। हर एक स्टूडेंट का सारा जानकारी क्लियर में दिया जाएगा। कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन पूछिए। आपका अपना यूट्यूब चैनल है मैकेनिकल लवर्स। धन्यवाद।